दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ ऐसे तीन औरोतों या लड़की के बारे में दिन से आपको भूलकर भी कभी शादी अत्वा प्यार नहीं करना चाहिए अगर आप इन औरोतों के साथ शादी अत्वा प्यार करते हो तो आप बहुत बड़े संकट में पढ़ सकते हो आपकी जीवन बरवाद हो सकती है तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले प्रकार की जो लड़की है वहा है पैसो से प्यार करने वाली लड़की जी हाँ दोस्तों अगर कोई लड़की सिर्फ पैसो से प्यार करती है या फिर ऐसी लड़की जिसके लिए पैसो के आगे प्यार रिष्टे का कोई मतवन नहीं है तो ऐसे लड़की के साथ कभी भी शादी या प्यार बिल्कुल भी ना करें दोस्तों आपको तो पता है पैसा आज है तो कल नहीं है अगर आज आपके पास बहुत सारा पैसा है तो कल बहुत सारा पैसा होगा ऐसा आपके आप गैरंटी के साथ नहीं बता सकते हो तो दोस्तों जो पैसों से प्यार करने वाली लड़की होती है वहाँ आपको कभी भी धोका दे सकती है क्योंकि दोस्तों जब तक आपके पास पैसा रहेगा वहाँ लड़की भी आपके साथ रहेगी जब आपका पैसा खताम हो जाएगा वहाँ लड़की भी तुरंट आपको धोका देगी इसलिए दोस्तो पैसा से प्यार करने वाली लड़की के साथ कभी भी शादी या फिर प्यार गलती से भी ना करे जो दूसरे प्रकार की लड़की है वहाँ है चुगली करने वाली लड़की दोस्तो आचारिय चानकके ने अपने चानकके नेती ग्रंथ में ऐसा बताया है कि एक चुगली करने वाली लड़की बहुत ज्यादा खतरनाक होती है क्योंकि दोस्तों अगर आप चुगली करने वाली लड़की से शादी करोगे तो वहाँ आपके परिवार को ही चुगली करेगी और आपको अपने परिवार से दूर करेगी आपके और आपके परिवार के बीच ऐसी लड़की चुगलिया करके आपके बीच में दरार पैदा करेगी और आपके और आपके परिवार के बीच में आपके और आपके दोस्तों के बीच में चुगली करके आपका एक दूसरे से दूरी बढ़ाएगी इसलिए चुगली करने वाले लड़की के साथ शादी गलती से भी ना करे जो तीसरे प्रकार की लड़की है वहा है बढ़ो का अपमान करने वाली लड़की जी हैं दूस्तो आचारय चानक्यने अपने चानक्यनी ती गरंथ में ऐसा कहा है कि अगर कोई लड़की अपने से बड़ों का अपमान करती है यानि कि अगर ओहा लड़की अपने मातापिता का अपने सास ससुर कया या अपने पती यानि कि अपने से बड़ों का अनादर करती है या अपमान करती है तो ऐसे लड़की कुछ से शादी अत्वा प्यार बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए क्योंकि आचार्या चानक्ये ने अपने से बड़ों का अपमान करने वाली लड़की को चरित्रहिन कहा है इसलिए अपने से बड़ों का अपमान करने वाली लड़की से भूल कर भी कभी भी आपको शादी नहीं करनी चाहिए